असलाम वालेकुम दोस्तो विलकम बेक्टोवर यूटीब चानल जोया की दुनिया दोस्तो एक छोटा सा इंफर्मेट्यू वाला वीडियो है जो आप लोगों के सवालों का के जोया दीदी आप कौन से कौन से प्रोडेक्ट सेल करती हो तो देख लीजिए मैं वीडियो में बताऊंगी जितने भी मेरे प्रोडेक्ट्स डाइली सेल होते हैं सबसे पहले नेल्स मेहंदी का पेस्ट यस प्रिपेर किया हुआ रेडिमेट पेस्ट इस तरह का पैकेट्स भी आपको जितने ग्राम चाहिए उतने आनलाइन मिल जाएंगे क्योंके नेल्स मेहंदी प्रिपेर करने का उतना टाइम जिसको भी नहीं मिलता उनके लिए इस तरह का रेडिमेट पेस्ट भी जाता है और साथी साथ हाँ हैंड्स मेहंदी कोन्स ज्यादा आडर्स आएं तो ब्रेक में टी तो चलिए मैं आपको बताती हूँ ये देखें आज जा रहे हैं अरेख के बाटिल्स हाँ जितना आपको चाहिए लीटर चाहिए टू फिफिटी एमल चाहिए फाइफिटी एमल मिनिमम टू फिफिटी एमल इस तरह की बाटिल रहेगी और साथी साथ जारा लीटर वाली बाटिल भी और उसके साथ ट्याख होने वाले हैं हैंस महंदी के कोंस और साथी साथ नेंस महंदी के कोंस हैंस महंदी के कोंस का स्टेइन अच्छा आएगा क्या ये नैचरल रहेगा क्या तो दोस्तों सोचने वाली बात ही नहीं है अलहम्दोल्ला जितने भी और्डर्स जा रहे हैं आप ये देखके ही पहचान सकते हैं कि अलहम्दोल्ला मेरा प्रोडेक्ट बहुत ही नैचरल औरगानिक है ना कौन्स रहेंगे स्पेशली फर ब्रैडल्स के लिए और नेल्स मेंदी ये तो पुछने वाली बात ही नहीं है क्योंके डैली अलहम्दोल्ला जितने भी जा रहे आरेख नेल्स मेंदी आरेख नेल्स मेंदी बस इसी पर चल रहा आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया के आप लोग इतना ट्रESTC करके आते हैं मेरे पर और उतने ही ट्रESTC से मैं आप लोगों को प्रोडिक्ट भी सेल करती हूँ तो फ्रेंड्स एक कौन दो कौन इस तरह हम सेल नहीं कर सकते अगर लोकल रहा तो बात चल जाएगी कि हाँ घर पर आए एक कोन ले लिए दो कोन ले लिए पर ये आडर है बॉक्स में रखना इसको प्याग करना फिर हम डेलिवरी करने के लिए कुरियर आफिस जाना ये सब कुछ प्रासेस लगता है तो इसलिए एक या दो कोन हम प्रिप के हो तो हर जगा वेडिंग सीजन स्टार्ट हो चुके हैं आप लोग भी अगर बै करना चाहते हैं तो सोचने वाली बात कुछ नहीं है अलहम्दोल्ला दोनों कोन्स का भी स्टेइन बहुत अच्छा आएगा अगर आप बिजनेस करते हैं घर पर ही अगर आप लोग अरख क बै करना चाहते हैं तो वो भी बै कर सकते हैं आप लोग पुछते हैं कि आप कौन सा वाला अरख सेल करते हैं तो मैं बस वीडियो पर बस आप लोगों के खाहिश पर डिफरेंट डिफरेंट प्रासेस बताती हूं अरख निकालने के लिए जीरा वाला गुड़ वाला टी प पॉडर शुगर काफी पॉडर से प्रिपेर किया हुआ तो मैं भी वही अरख को सेल करती हूँ अपने कस्टमर्स के लिए अगर आप लोगों को इस प्याकिंग के रिलेटेड कंप्ली डिटेल में वीडियो चाहिए हो तो मुझे कॉमेंट सेक्षन में बता दीजिएगा एक वीडियो आप लोगों के लिए डिटेल में शेयर करूंगी किस तरह प्याकरें बॉक्सेस कहां से लाएं पुरे कम खर्चे में यानि सस्ता सस्ता हो जाना चाहिए हमारा छोटा मोटा बिजनेस रहता है तो ज्यादा खर्चा हम इसमें लगाएंगे तो प्राफिट इसमें ह चले जाएगी हलके हलके से हमारे सब कुछ आसान हो जाना चाहिए तो मैं किस तरह सेल करती हूँ कवर कहां से बै करती हूँ क्या क्या करना है अगर आप लोग न्यू बिगिनर्स है बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं आप लोगों को भी डिटेल्स चाहिए हो तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अल्ला हाफीस